पिछले दिनों इंदौर की राजनीती में उतल पुतल के बाद कॉंग्रेस की लोगसफ़ा प्रत्याशी रहे डॉक्टर अक्षय कांती बंकी मुश्किले भाजपा में जाने के बाद भी बढ़ रही है कोट ने बंद लिफापे में पुलिस को पेंड ड्राइब भेजी है और फरजी वाड़ा और धोका धड़ी मामले में कोट ने दस में तक आक्षिन रिपोर्ट पेश करने को कहा है अड्वोकेट कृष्ण कांत कनहारे ने बताया कि अक्षबंद के लॉक कॉलेज इंद और खंवारोल स्थित की नेकी रैंकिंग हासल करने के लिए कॉलेज की वेबसाइट पर 47 फैकेल्टी दर्शाय गई है जिसमें से लगबग 17 फैकेल्टी कॉलेज में काम ही नहीं करती एक फैकेल्टी रश्मी शुकला की 2022 में मौत हो चुकी है उन्हें भी रेगुलर फैकेल्टी वेबसाइट पर दर्शाया हुआ है ऐसा ही एक और फैकेल्टी है जो इन दौर से बाहर काम कर रही है उन्हें भी कॉलेज में रेगुलर दर्शाया गया है ऐसे सत्रा फैकेल्टी हैं जिनको लेकर के शिकायत की गई है जाज के लिए जिला कोट ने पैंड्राइव बंदले पाफे में पुलिस को सौब दी है इस पूरे मामले में ई और डबलो को भी शिकायत की गई है उन्हें प्राटिदार से जो डारेक्टर है मन्त पर राजपर से एचार के उरते प्रसुत कराता इन सब चीज को देखते हुए कोट में हमने एक पैंड्राइव भी पेश्ट करी वह पैंड्राइव के नकई सबूत हैं उप कालिज प्रबंदन के विरुद्ध इन सब चिलो के पाकोट ने मामले की गंविर्दा को देखते हुए पुलिस ने इसमें क्या एक्शन लिया उस एक्शन टेकन रिपोर्ट को बुलाया है और उसके लिए आगे में तारिक 10 मई 2024 नियत करिए और साथ में उस पैंड्राइव का एक सेट पुलिस को पूचा है